पुतना बज़ी तरह से हैं तर्ष्ट्राइब कोई प्रिष्णा करें हरी बोला हरे कृष्णा हाँ देखो अब हम लोग ने जो कथा सुने हैं आपको यह कथा नया लगा होगा क्योंकि अगर जो बिक्ति डायरेक्ट यह भागवत ग्रंदव अभी ध्यान देखर सुना इधर तर्वाथ मत्दव कि जो बिक्ति डायरेक्ट यह भागवत ग्रंदवे कー Grü Aha Kitchen Q क्रिश्णा कैसे गोपुल में गोपुल में क्रिश्णा कैसे आए ये कथा सुनी है इसको हमारे श्री जीव गोश्वावी कभी कर नबूद इन लोग न भरना कि आप बोलने भागवत में कहां पर है बड़े बुर्जिस में परमान देठी ये गोपी की तिका जो पहला स्लोक है जानतो गोपी की तिका पहला स्लोक किया है ये गोपिया ये बात को राधान आई गोपिया जब जमना की नहरा में बैए कि कर कि जब गोपी की थिकाई ये पहला स्लोग है बले जयती ते भीकम जन्मना ब्रजा स्रायत इंदिरा सास्वदत रही घुपिया गह रहे हैं जब से तुमने ब्रज में जन्म हुए हो पर कह रहे है राधार रहा है गोपिया इतकब सब्सक्राइब करते हैं ब्रह्म स्थुति करते हैं ब्रह्म स्थुति का पहला स्लोपे नव मिट्रते अभ्रभव से तरी तंब राय गुट्राइब कि ब्रह्म करने हैं फिर जब सुप्देव गश्मामी कृष्ण का जन्म स्थूतियों को जब जन्म को जो भगवान जन्म हुए तब उन्हें इसको आठारा स्लोग में वर्णा किया है तो जो पहला स्लोग है वहले नंदस्तु आत्मत जलाता नाद महामना सुप्देव गश्मामी कहते हैं नंदस्तु आत्मत जब नंद बबा का आत्मा से जन्म हुए हैं जाता लाग महामना नंद बड़ी प्रसंद हुए इसलिए कहते हैं जब श्रीप बसुदे महाराद कृष्ण का उनकी नाम करना कर लाइते वो भी कह रहे हैं बले सिर्फ नंद यह जो बेटा है ना प्राग अयम वसुदे वक्स्य पोचीत चात कवात्म जोगी बेटा तुम्हारा है लेकिन उसने कभी वसुदे वगावी बेटा बना है इसलिए इसका नाम एक नाम वसुदे भी नाम होगा इसलिए भागवत में बहुत सारे जागा पर कहते हैं कृष्ण गोपुल में स्री नंद के लाला बत करें के आये हैं इसलिए हमारे गोस्वामियों ने बड़िये सुंदर रूप में जन्व उस्वकों ने बरणना किया है ते हो अभी हम मत्वुरा चलते हैं जिस समय बसुदय माहराज स्री बसुदय माहराज उन्ह ने कधि गोपुल में दो संतान हुए हैं। एक कृष्ण हूय और उनकी बिच्छे-पीचे जोगमया पर यहां पर दुसरा प्रशन आता हैं एक गोपुल में Krishna जो हुए फर मथुरा से वसुदये महाराजी एक Krishna को लेकर गये cu !! पर Krishna कितने हो गई ? फिर एक Krishna गया गया ? मथुरा में जो Krishna वह न अंसुचन और और अंस्पष्ण है लेकिन गोपुल में जो Krishna हुई पुर्ना करृष्ण है में पुर्ण क्रिष्ण है रात समय था वसुदया महाराज को बताए नहीं चला उनने जब अंसर कृष्ण को लेगए और पॉर्ण कृष्णा गोकुल में आई न अपना सरीरे में मिला अच्छी लेकिन रात में इनको पताई नहीं चला इनको ये पता चला हमने बेटर को रख करेंगे हमने बेटी को लेकर आई लेकिन बीच में क्या हो गया उनको यह बात बताई नहीं चला इसलिए एक ग्रंथा है रुत्र जाबल यह संकर जी यह पारवति को यह स्वयूं कह रहे हैं पारवति मैंने अपना आँखों से देखा वले क्या स्वर्गे सवतनामीनी जठा जैसे जो स्री नंदव वतुत्द विस्थेव महराज जब उनने अंसकृष्ण को लेकर गए जैसे आगास में जैसे बिजली चमकती है ऐस ही स्री नंद नंदन ने इसलिए रुद्र जामल में संकर जी माता पार्वत को भी यही बात कहते हैं इसलिए बहुत सारे सांस्तर में सब ब्रमाना आती है अभी चलो मधुरा में जिस समय वसुदे महराज उन्हें बैटी को लेकर का आए अंदर में प्रवेश करते ही बैटी ने रोने लग गया पहरा कि अभी प्रात ना कि तुमेरे चरी बच्चों को मान से एक बच्चे को छोड़ जे लेकिनि अभी तक तो वो ती च्योg माया अलें किन इककर आपियों जो मया को चैन्षी अशना अ कर सकता हैं कि महा माया हो गई जब उसने पचार्ड बे क्वें पूर्ण जान्म ले चुटा उसने देखा ये तो मेरी उलदेवी जितने कभी जूट बोली नहीं सकती हैं फिर उसने पूरा पुतना अगास रवकास को बुला करें बिटी किया बता अभी क्या करनी चाहिए कूतना मतलब सिसका पूत्र नहीं है पूतना इसका पूतर नहीं इसलिए कर pursue नहीं क्रिश्ण का सारे शक्षालब जन्म होई उन्हें है युड-є- जोग माया ने पूरा पुतना को खेंज कर Sweet जो那ně गोपुलिय में ले आइए यहां पर सठीसुप्देव कहते संबसे दude बह बया कि यह पुतना कहां परवे सेंचे पूटना का पुतना का आप जो पबित्र नहीं अपडित्र है कहां प्रवेस करते हैं तरुसे प्रवन अतिनी रखत नान कि प्रमसुन उहीं पर यह पाप प्रवेशवक्रति जहां प्रप्रव का फिर्थन नहीं, बजर नहीं, लेकिन यहां तो स्वयम आनंद दंध कृष्ण जन्म नहीं है, पर यह पुतना कहीं से आगे है, कर दी कृष्ण की इच्छा है, तो ले क्यों अगर पुतना नहीं आता, आती पर कथा पर यह पुतना के से सुनते, रावन नहीं होता, रामान होता, कंस नहीं होता, क्रिश्ण लिला होता, इनको उपर से दिखाए बढ़ता है, जैसे भगवान की सत्र है, क्याते जत्यों देखा चैतनर अरी, से सब चैतनर लिला पुष्टिक अरी, जिनको हम भगवान की सत्र दिखते हैं न, वो सब्द्र नहीं भगवान को लिलां को यह मदद करतें, एक तरह से, मदद करतें, क्रिश्ण की इच्छा, यह पूतना यह गोकुल में आए, जो पूतना आए, क्या उनकी सुन्दर मिठी मिठी है सी, क्या उसकी स्रिंगार, क्या उसकी चाल, एज लग रह पूतना जैसे क्रिश्ण गोकुल में जनम लेने कर, मा लखनी स्वयम वैपुंधर छोड़ करके प्रम्तो स्वागत करने के लिए, इतने सुन्दरी में हुई थी, और सिधा घर में गई, कोई बोल चाल नहीं, सिधा क्रिश्ण को पकड़ लिए, यहां प्रश्ण होता है, आपका घर में कोई अन्जान वेक्ति आये, और बिना बोले, आप कमारी बच्चे को गद मिले लेगा, अब लेने दो गए, अन्जान वेक्ति को, फर यह पूतना कैसे क्रिश्ण को कैसे उठा लिए, पर यह इतने सुन्दरी बन करके आये थी, महिया सोच रहे कि इसकी अग आपको बंद गर्दी, तब हमारे टिका कारन लोग इसका पीछे बड़ी-बड़ी रहसे बताते हैं, क्रिश्ण आख बंद उन्हें क्यों किया, इसमें तो बढ़वाचार जने तो दौस बार कारन बताए, हमारे विश्वन आचे कारन बताए, हम भी दो तीनी कारन सुनते ह आपको मैं पूछूंगा आचे सुन लो, पहला कारन ही भगवान जगत में आये क्यों, इसलिए आये परित्रान या साधुना विन्या सायच दुष्किता, भगवान इसलिए जगत में आये, दुर्ष्टों को संधार भक्तों को रख्या करने के लिए, अब ही प्रभू स्री गणे से करने जा रहे हैं, पहले सबसे पहले इसको मारेगी, लेकिन वो मा की रुप उधारने करते हुए है, भगवान संधार करने पर भी लेकिन भगवान बड़े तयाल हुए, अब ही सोच रहे हैं, जो भी कुछ हो, यह तो मैरी मैया की रुप उधारने करे के आई ना, अब उसको में मारूँगा, मारूँगा तो ये छटपटा आईगी, अब उसका धूख को में देखूं कैसे, इसलिए भगवान आख अबर्ट कर दी, दूसरा कारण है, बले आई क्यों, बले बैच्चें को मारने के लिए, बले ब्रेज में जितने सब बैच्चे हैं, कोई लल कपटी हो, उपर में तो मा की रूप उलहन करके आई, लिए अंदर में तुम सतन में जहर को तू ले करके आई, तू कपटी हो, कपटी बैटी का में मुह नहीं देख सकता हूं, इसलिए भगवान ने आख वल्द कर दी, चोगा कारणा बताए, बच्चों का है के सुभाव ह अपना परिवार के लोग हो ना, उनको सामने तो खेलते कुरते हैं, लेकिन कोई अंजान बेकिती हो, बच्चों को दर जाते हैं, तो कहां से आई इसलिए वह भगवान दिख्या किया, आख बंद कर दिया, छटमा कारणा बताए, बच्चों का पुर्ब जन्म में इसने क्य क्या पुन्य की आई वलकियों, बले जन्म जन्म मुनि जतन तर आई अंतराम कही, आवतन आही, लेकिन उसने इसे क्या पुन्य की, मैं जो परम ब्रह्म हो, मेरे कोई गोत्व को उठा रही है, इसने भगवान आख बंद करके, इनके पुर्ब जन्म को देख रहे तो बले आता तुम्हें पुस्तान पान कराती, बले वही अभी ये पुतना मन करिका आई लिए, उसका छटमा कारन बताए, भगवान की गर्भ में अनंत बड़ी विशो ब्रह्मान है, भगवान अगर जहर पान करके तो क्या होगा, सार विशो ब्रह्मान धन्स हो जाएगा, इसले स सारा विशो ब्रह्मान धन्स हो जाएगा, सबके सब घबड़ा होगे, इतने में भगवान ने स्री संकर्ति वही आजुकिया, बले भोले वावा जल्दी जल्दी आउग, क्यों, बले तुम्हारा काम है बीश पिना, और मेरा काम है दूद पिना, आप तो बीश बीश को पि लेता हूं, इसलिए उनने हां को बंद करती होले वावा याद लिया, इतने में जब उनने उनको मुह में स्तन दिया, क्रिश्न स्तन क्या पान करिए, उसको प्राण को ससर की, पुद्वरा ने कोशी सी की छुड़ाने के लिए, लेकि छुड़ा नहीं सके, तो लेकियों, क् इतने प्यार कि कभी में तरह का छोड़ सकता हूं, इसलिए तब तक नहीं चड़ूगा जब तक मैं अपना धाम में नहीं पहुंचा देता हूं, उसने कोशेश की, उसने छुड़ा नहीं सकी, इसका सिख्या देते ही, भगवान कहते ही, शक्रीत एव प्रपर्ना जस्तवा इसका मतलब है, एग बार अगर कोई बोल दे है ठापूर में तेरा आउ तू मेरे हो, तो बोल एग बार बोल दे, भगवान कहते हर समय में अपना चर्ण में स्थान देता हूं, अभी पुतना सोच रही है, अगर में मत्मा चला जाओ ना भईया कंस कुच करेगा, इतने में धिरे धिरे पुतना अपना स्वरुप में आगे, क्या भयकर उसकी रूप थी, कृष्ण को ले करी का अगास में ओड़ चली, कृष्ण को ले कहां चल जाओगे, तुम मेरे चर्ण में आए ना, इसलिए मैं तरे को जाने नहीं कूंगी, इसलिए जीव उसमाम इसकी ठीका म और कृष्ण को मिलने नहीं चाहिए, मैं और मेरे अनुजायों को मिलने चाहिए, भगवान को ले के दुनिया किसे ने बनाया, मैं नहीं, दुनिया मेरा क्यों बनाया, मेरे भक्त के लिए बनाया, मेरे लिए बनाया, मेरे को और मेरे भक्त को नहीं मिलेगा, और जितने नुक्सान नहीं पहुंचा उन्हें पुतना को लेते उक्सी बगीचा में ले गई और कितने बड़ी थी त्री गभीद्र कोई कहते आठरव में कोई कहते चबीस मिलती और उसको लेकर ऐसे बगीचा में धरांग करके दिराए जितने सारे भी पेड़ पाउदा फाल फुल्व सब्कानास कर लिया हाँ यहां से एक सिच्छा लेकर जिए अपकंशे कम साथ में कता सुने एक चीज लेकर जिए उपनिसाद और कहता है कि इसा बास्याम विदम सर्वं जत किंचा जगत्या जगत्या बतलब है यह जगत में हम जो चीज देखने यह भगवान में बनाए यह ने हामने कोई चीज नहीं इसने बनाया दुनिया को भगवान ने वनाए इसरे भगवान कहते तेर किन BLACK संदेक्ख oveип the heart प्रसाद रूप में जरहन करो किसे रेक्रिशन कहते हैं प्रसाद सर्वध दुखा नाम निरस से उपजाए जो ब्यक्ति भगवान को भोग लगा करें प्थाएगा उसका घर्मी कहीं दुखकष्ट नहीं हो सकता घर्मी कोई दुखकャष्ट तर diffam नहीं आएगा घरत प्रसांतिस उपजायी एक सर्ण नाम एकर चीज और करते हैं हर चीज हम पैसा सब्सक्रा differentiation किसा काद्र पैसा तो पैसा लक्समीड' लक्समी हमार नारायानिकी भगवान लगेगी फिर तो लखमी घर में 37 हो देती है अगर भले घर में अरवक खरव रुपय आ जाए लेकिन वो भगवान के सेवा है नहीं लगेगी आपदिकना घर में कर भी 37 ज़को नहीं आ सकती है भर गर को लड़ाज लगादेंं। रह वोग मोर बैंत के में को लगादें। घर में दूख ही दुभु लाए हाजए आगी क्युं। समझ circle उत्माहरे लख् mulheres हिने ngo स्भावनी की लक्ष्मी तभी ये लख्यवानी की लेख्टमी सांती सूउ वाँ बात हो तो लक्षुमी का लाँ वाद मतलब जब घर में लख नख़ल शो गई आती है नंग बार जोल्द बैदील नहीं के लगन पुञ्लों को पर में लख्मी अकली वैटी है लेकिनी गवल बाएवारनय तो यूम अगर लुविभ भूला घर के बहुत कुछ नहीं होगा अगर वह लख्मी को ना राहान की सवा के लिए वुलाते है ना पर लक्षणी अकली नहीं और गरुडों को पीट उपर बैट करके आएगे, गरुडों कहां रहते हैं को लिए वाइकुंध में, पर हमारा घर को गेकुट बुरी बनाएं, घर को हमारी वाइकुंध बना देंगे, इसले लक्ष्मी को बुलाओ, क्यों भगवान की सेवा के लिए बुलाओ, इसले घर मे जो कुछ उठाव पहली क्या कर ठागुरुजी को तुलसी पता से ठागुरुजी को भोग लगा, देखो भगवान को भोग लगाने कामी बड़ा मार्त्वाई, अगर नहीं लगा गे ना पड़े पाव, आप लोग कृष्न लिला देखे होंगे, जब कृष्न सुदामा जं के लिए गए, दो मुटी चिडवा लेकरे गए, खाकुरुजी एक मुटी खाए, दो मुटी खाए, किसरे मुटी खाने जा रहे तो रुख्मणी हाथ मखरी बले और नहीं, सुदामा घर में आया तो सोने की महल, पत्नी साधार नहीं राणी बन कर दो बैट हुए, अपना पत्नी को पहिचान नहीं पा रहा था, मतलब भगवान को अगर हम भोग लागर खाएगे ना, भगवान तुमारी घर को भर देगे, जोली तुमारी भर देगे, अगर भगर भोग नहीं लगाओ ना, फिर तो धर में दरी तरता आए, और और एक चीज समझो, जो मित्ती प्रहुबी सेवा करते हैं, देखो, एक संते की कथा समना रहे थी, एक समय के इसका भई साधी था, उसने अपना परिवार को सब को भुलाया, उनने कुछ संतों को भी बुलाया, जो उनकी परिवार को लोगो जो बड़े-बड़े पैसा बाला थे, कुछ गीप्ट लेकर आ पुछ संतों लोग को भी निमातर न दिया, संतों लोग भी आये, लेकिन घर का जो मालिक था ना, बले संतों लोगो तो खाली हात ना आये, बले इनके लिए बासी खिखिन भई देखो, उस दर लेकर आये नहीं, और जो टाई, कोट, भूट पहीन करके सब के सब आये, इस रसमलाई, लेडिक नि चमचम, साइप निक लेज़ देखो, भगवार ने देखा, देखो, ये संतों लोग जो खाये ने, क्या करेंगे, समसे पहले ठागर्ची को भोग लगाएगे, फर मेरे को क्या भोग लगाएगा, पासी खिखिण मेरे को भोग लगाएगे, बगर भो स्वयम बवस्था आपको बने गए, और जो उसका थाना बदला दिया, उसका मतलब है, जो वेक्ती भगवान के सेवा करेंगे, बगवान लक्षमी क्रिपा करती है, क्यों, तो मेरे को भोग लगाएगे, बगो भोग लगाएगे, इसलिए कम से कम इतना चीज लेगे, जाओ, खाने से पहले भगवान को तुलसितल से भोग लगाएगे, बगर भोग लगाएगे, नहीं खानी चाहिए, क्रिश्न गिता में कहते हैं, भुण जनते तु अगम पापा, हे अर्जून, चो मेरे को भोग नहीं लगादे को भाप भोजन करते हैं, मनु सहिता कहता है, जो चीजी मुझे भोग नहीं लगता है, वो कुते का भिष्टा खाना, वो डाल चाबल खाना है, बरावर ये मनु सहिता कहता है, इसलिए अभी पुतना को उनने वहीं पर गिराया, सारे तसनस कर दिए, चिख्या देते हैं, अगर भगवान की सेवा में नहीं लगाओगे संतो की सेवा ठाबल को सेवा फर पुतना उड़ कर गया जाईगा, फिर पुतना गिरी करें कि से अध्या दास करतेगी, लेकिन ब्रजवासी का कुछ कुछ नहीं हुआ, सारे ब्रजवासी वहां पर पहुंचे, वहां हमारे लाला को कहां उड़ात उड़ी ले जा रहा है, जिवा पुतना मरी परी, भई भईया लाला कहां पर है, उपर में उनका किलगारी मार कर खेल रहें, शिड़ी लाए, और किसी तरह से कृष्ण को वहां से उतारे, फिर भईया जसोदा ने उनको स्तान पांट जब कराए, कृष्ण स्तान पीतर के तब मिठी-मिठी-मिठी पर खेल लाला ठीक ठाए, फिर कृष्ण को उनने तिलक लगाए, तिलक है न, द्वाता संगे मुझने तिलक लगवाए, काली गया के पुछ से जहाड़ा लगवाए, राए नून की मंत्र करके छेताव करवाए, लाला को भूत उतर जाए, उनने तिलक लगवाए, तल बद बले इतना बड़ा सरीर को किया किया जाएगा, बले एक आग लगाओ, बले इतने लगडी कहां से आएगी, पहले इसे सरे पेर टूट गया था, जो हुमाया विवस्ता किर रखीती, जब आग लगाए, वहां से अगुर करपुर चंदन के फुसुग आ रहे, तो बले क्यों भगवार ने कहीं कि सतंत भगवार ने पात की, यहां पर शुटेव गुस्तव वामी, एक सुन्दर स्लोग पहरे है, बले भईया भठी करना तो कृष्ण को ही भठी करो, इधर तो रदेवा देवी तो भठी मत करो, मना के रहे हैं, बले, क्यों, कार्ण क्या देगों सुट पुतना को अंदर में सारी दुर्बुणी है पहला नमबर पुतना मतलब जो पवित्र नहीं दूसरे नमबर में राख्यसी तिसरे नमबर में बच्चों को फून पिने वाली चौध नमबर में घंगवान के लिए जहर लेगे दाएगे लेकिन देखो भगवान कितने दयाल हुए करते भुन्ना अभग उन्ना प्रभुत देखो इना था भगवान इसके अभगों पर नजर नहीं देते हैं लेकिन उसने जुत्कुर नार्त को उनने कीती एक सेकेंड के लिए कृष्ण को फुत्र रूत में के वला दर्सन की वले ऐ निकाकार कहते हैं पहला नमबर पुतना जो अभवित्रती अगर कोई भगवान को पास में थोड़ा स्नान करती थोड़ी बस्तर नए बस्तर धार में करके आ जाए पर ठापुर उसको क्या नहीं भगवान के लिए लाइक है क्या बलब 20 अगर 20 लाने वाले बिट्ती को अग अगर प्रभवान के लिए भूल लेखर का था छर दिय्के नको पियारा जैजीन में पंलेकर की आजया है तो उसको भगवान किया नहीं देगे तिस्री नंबर ती राख्य मार में ओथी राक्यसी कृष्णाय परमात्मनी अगर कोई स्रधाग को बगभगवात को पास में आए प्रेठागर उसको क्या नहीं देखें कृष्णा भक्त में यह विसे सबूनी लेकिन अगर कोई दुसरे देवादेवी को पुजा करो अगर तुम्हारी पुजा में थोड़ी सी इधर उदर हो ज को पुजा देना प्रिजाएगा लेना देना को देना बड़ी जाएगा कि यो दुसरे देवादेवी है ओए होगा ना थाकुरिक नौस्त को तरफ नजरे देंगे, लेकिन दुसरे दिवा देवादिर हा उनको साथ में हमारा कोई भी समझ नहीं, इससे हमारी कोई समझ नहीं, इसलिए कहते हैं तौमे वा माता चाठ काल में पूतना को क्यों माहेती हैं, इसलिए अभी प्रश्न हैं रिकरिष्ण गोपुली में जन्म हुए, पूरा ब्रेज में हला होगी हुए, नंद कितने सुंधर लाला वे ओ Casey, जो एक बार देखना निहाल जाए हुए पहले पहले लेकिन अभी उल्टा हो गया है पहले हम जानते थे हमारे गाह में जो कोई बच्चा जन्म होता था ना 21 दिन तक अबढहे करते थे अभिव्रिज में पुरा हला हो गया किया सुंदर भालक नंद ववाका होए है अभी सारे अंदर मेंечатर वलस्तियां जाते थी मेया तरश दर्वती लेकिन कोई भी फूरुस अभी अंदर कोई नहीं जापाते थी अभी सारी ब्रजवासियों को मैंने तरस एं हम कृष्ण को कर एक कृष्ण को कैसे करें कृष्ण दरसन करें यह ब्रजवासी को सब्सक्राइब को नित्य परिकर अगुरुजी की नियक्तिय परी करिये कोई साधार में बेती नहीं। कृष्णा सोच रहे हैं, मेरे भक्तों लोगों तरस रहे हैं, मेरे को दर्शन देने के लिए। दर्शन करने के लिए। अभी मैं जाओं केजे। मेरे को तभी छुटा बच्चा अभी मैं छेच साथ दिन का हूँ। मैं जाओं के इसे बाहर आगर के भक्तों को दर्शन नहीं दे सकता हूँ। इतने में उनकी जोग माया ने किया कि ये पुतना को लिए। और पुतना को अंदर में अंदर में घुज गई। और कृष्ण को पकड़ करके तो बाहर निकाल दी। जब बाहर निकाल दी इतने में सारे ब्रजवासी सब के सब आकर के विसेश करके जो उसको सरीरी को जलाए। उसकी सरीरी से जब करपूर अबुर्गी जब खुसकू आ रहें कि ऐसे लग रहा था ना तो कोई स्वर्ग लोको से खुसकू कहां से आ रहा है। सारे तो सारे ब्रजवासी उइपर एककट हो गई। और एककट हो पर के सब के सब भगान को दरसन कर लिया। थाकुर जी सबको उपर में दरसर दने के लिए उनने चे दिन निवे प्रहुज निए पुतना को बद किया है। बलसी कृ्ष्ण कर नियाला लेकीन जये चये स्री रादे जये चये स्री रादे प्रभु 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 क्याते पूतना का मतलब क्या जो पूत मतलब पवित्र ना मतलब नहीं जो पवित्र नहीं जो अपवित्र है भगवान शिख्या देते हैं अगर मेरे को हिर्दय में वैड़ना चाहते हो ना पहले ये सारे अपवित्र को नश्ट करो इसलिए पूतना कितना करें कितना पूतना ये तीन या यह ना क्यारे इसलिए ताड़ता ये जी जो बगाता है काम क्रोज लोग मोह यही चीज ही जीव को बगाता आता है संसार में जीव को दूख कश्र देते हैं इसले समझो दोनों प्रहु एकी चीज शिख्या देते हैं रिदय में भगवान को बैठना चाहते हैं तो सबसर पहले किसको मारो यह ताड़का को पुतना को सबसर पहले में मारने चाहिए कि देखो आज स्री गृराजी कथा है कृष जोर सकताना लगा उल schauen और फिस घुल एकादसी कथा सुन लेटे कल एकादसी कल एकादसीकल एकादसीना लेकादसीना कल एकादसी एकादसी ऄठाड है सबस्क्राइए ब्रहार है अगर भागवत कथा में एकादसी आ गया तो समझ चार चांद लगे विल क्यों फलिए भागवत ग्रथ में जैसे कोई सोब कोई मंगल कोई ब्रियस्वती अलग-अलग ब्रथ रखते हैं यह भागवत में कोई ब्रथ का नाम लेगी केवल भागवत में केवल एकादसी की ही यह उतर हैं इसलिए भागवत कथा में एकादसैना ब्राव सोब भागवाने जाती हैं हम लोग एकादशी वरcession रखते हो इकादसी ब्रथ रखते हो हमां बहुता हो पुरुसताव महिन है और फिर्चत करके कि यह महिना के कौन सा महिना हैμεगा भगवान स्वय थित्ती का नाम अपना नाम खरी पुरुसताव नाम उनने दिया है और यह पुरुसताव महिना में फहर एकादैसी बृत जो मुझो सुने में सहाल आ difistoma है इंश्य लिए एकादसी ब्रत करके आप जो कुछ मागों के आपको सो मिल जाएगे सब कुछ एकादसी ब्रत से मिल जाती है जैसे कोई सो मंगल भ्रियसमत रखते हो उसका कोई एक ही भालो लेगी यह 26 एकादसी जब पुरुषत वामिनान और अब इसको पढ़कर के अभी देखना हर एकादसी का अलग-अलग अभी जो कथा सुने जो नंद वाबा यह पुत्र का एकादसी ब्रत रखने पर जिसका पुत्र नहीं होता है वो पुत्र विलता है एक एकादसी का नाम है पाप मुचली, जो एकादसी करने से पाप नेश्ट हो जाती है, एक एकादसी का नाम है मुक्षदा, मतलब जिस एकादसी ब्रत रखने पर जीद इस जन्मे मृद्धुक्त से चिरकाल के लिए निकल करें कि भगवत भक्ती, भगवत धा मुक्षद मु हो जाती है एक अधिसी का नाम है इंदिया इंदिया मतलब तर लक्समी जो एकादसी ब्रत करने बर्मा लखने के बड़ी कृपा होती है इसलिए आप चब्वीस एकादसी का पढ़ोगा ना देखो कि इसका सुब अलग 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 नाम आपको सुआरी एकादसी का आप से राध्यस्तान के राध्यस्तान के नियम है जैसे कोई वेक्ति अन्तिमी सज्याम लेठा हुआ है किसी तरह से प्राण नहीं छुट रही है साल साल से उपड़ा हुआ अगर किसी ब्राह्मान को भुलाओगे तो भई आई जल्दी से पाप देसे नश्क हो जाए कैसे जल्दी से जल्दी मुप्ति मिले आप देखना वो कोई बाहर ब्रत का नाव जो नहीं हो अब भाहर भाहर जा रहे हो अब आज ऐसे प्रोच एक अधिसी कथा सुन कर जाओ अब इस सारे काम को गद्द कर दो नहीं ता आप एकाधिस ब्रत नहीं कर दो जो पांच मेंट बाह परन नहीं जा रहे है है साल चाल चे पड़ा हुआ अगर किसी अधि ब्राह्माक को आप बूलाओंगे सारे बच्चों को आर्द्रम होता सारे पांधर अकर दो अगर किसी ब्रामन को बुला करके बोलोगे, भया इनकी जल्दिस जल्दिस मुक्ति कैसे मिल जाएगे? आप देहना, वो कोई बार बड़त का नाम नहीं बताएंगे, वो बोलेगे, आप लोग एकादसी बड़त करके आप खल इनको बरतार करो, सारे पाप जल्दिस जल्दिस नश्टो हो जाता है। मैं कुछ दिन पहले ईरोब हो गया था प्रचार करने के लिए। एक बेक्ती दो साल से हस्पिटाल में बढ़ती था। उसका सरीर हठी स्टेल हठी रह गया था। मैंनो सरीरे कर विछणा में चिपग वुआ यूद अम्रितु नहीं हो रही ती, किसी दरहां देट नहीं है। उसका प्राण इस गले में अटक गया था, पिछी तर से मृतु नहीं हो रहा था, सब दुखी-दुखी, जब में इरोग में गया था, उसका परिवार वाला मेरे को लेकर गई हस्पीडा लगे, बाबा, इनके दूख हमारा देखा नहीं जा, दो साल से पड़े गये इस, प्र पिंजल के मुप्ती मिल जाता है, इसलिए आप संकल्प गरके एकादसी की ब्रत प्राल करना, बाबा, एकादसी आप दस देनी वाखने, लेकिन एक एक दीन बितना इनके लिए बड़ा कढ़ीन हो रहा है, मैंने का एक काम करो, तुरा परिवार आप एकादसी आप करके फल आप दोगे आज ही संकल्प गरले, बोलो हम सबके सब एकादसी ब्रत करके इनको फल देंगे, फिर उनको हाथ में पूल दिया, सोस्ति वाचने पड़े करेके, सब इनको दो, अब संकल्प गरो, हम सब मिल करके एकादसी का प्रत देंगे, उनने जब संकल्प ग्याना उसी आपनों की सखेश्ट मैंने एक जागा पर नहीं हजार जागा पर देखा हमारे जो बड़े गुरुजी के समय पर एक ट्रक नहीं यहां पर परिख्मा मारगा में एक गया के आक्सिदेट हो गई उसको अटी पसिना तोट गया एक आमेरिका से हमारे बड़े गुरुजी का था था करना इक चोंदेवर कि एकाटकर प्रटां था कहले करता ही सब्सक्राथ समय में मैंने इसे पहु शरी जागा पर देखा एकाट शी भ्रत की हमें माहिमाथ कियों कि एकाट इसका जो अधिन बड़े देवता इस व्युब आम कृष्ण इसको माधषभति थी द्थि जनन ने में इसको बता है ये माधषभति थी ए भक्ती की ये माँसरी edited भ्रत इसको तो रहा शुद रही है बने से जिचन शेयर सर्दूश्थ होते हैं जयगत में 33 इकरण से देवता है कि को बारत अलग ब्रत मंगलवालक अलग भूद का अलग अलग देबादिन घ्रिपान के अधिस को अधिसको फुष्ट गिया दूसरे भगवान बाधा वपरिश्ण है इसलिए इकादसी की ब्रत है ना करते हमारी निसी मुनियों ने जो जो उनने ब्रत रिखा है हमारी निसी मुने लोग बड़े-बड़े साइंटिस्ट इंट नोगों थे इन लोगों ने जो जो पिधान रखा वो सब के सब साइंटिपिक देखो इस चीज़ों आज पर समझें आप दूसरा वाँ समझा सकते हो देखो यह सरीर एक मसीन है कोई भी मसीन को आप कटीनुव चलाओ देखना उज्ञादा करी काम नहीं करता है जैसे कोई भी मंजे से भ्याम चलती है अगर कटीनुव चलेगा भी जाते नहीं जाएगा है उसी तरह यह सरीरी में एक मसीन जैसे बच्चे लोग इसकुल पढ़ने के लिए जाते हैं संडे को छुटी रहता है कि नहीं कि हूँ संडे को छुटी रहता है साथ दिनी पढ़े बढ़ेगा अगोड़ संडे दो दिनी चुटी होता है विए पुरा पढ़े ना बढ़ेगा पर संडे को छुटी की होता बले नहीं पढ़ेगा ही वो पागल हो जाएगा जैसे बच्चे स्कूल जाते हैं साथ आत प्रियर्ड होता है बीच में एक रिसेस होता है ख्यल चु एक मसीब है अगर दीन भर बक्री जैसे अगर मोह चलाते रहोगे ना फेर तो यह सरीर मिन्वारी बढ़े जाएगा इसलिए इसलिए ज्यादा दिनी काम नहीं करेगा इसलिए रिसी मिनियों ने बले आप पंदर दिनी में इस सरीरे को एकवार बिश्राम दो अभी प्रश् और प्रिति लोर्टा जाएग cricket राथं अक्रश्य मिन्वार कीफर्टी प्रैणी मिन्गड़की और व उपन्ती पानी वर लड़ती है कर दिया चैन्द़र के प्रिथिव प्रि 一 स्म्वत्र में втор लटलAR तो आधर से के दिने और ज्यादा और पुर्मिमा दिन तो बड़ी-बड़ी लगरी आती समुदर में कारण है यह चंद्रमा जितने बढ़ते जाती हैं उतना यह आकरसर्ण करता हैं यह पृतिवी को लेकिन पृतिवीको तो आकरसर्ण नहीं कर सकता उसका प्रभावा पानी क कि उसी तरह हमारा जो शरीर है यह शरीर है हमारे पांच चीजी को तरह बना हुआ उसले कि है पांच मिट्थी रायो आकास चल और अगनी यह पांच चीजी बनी हुई बताओ इसलिए इस्री न क्या है आप लोगा देख लिएगा जिनकी कमरें में दर्द है जिनकी गुल्धने में दर्द है सरुणिव में दर्द He द्वादस में और खड़ा कुर्णी मां को इतने दर्दों का सोर नहीं सकते हो कि चंद्रमाप आकर सण करती है चंद्रमाप इसलिए एकादस्री का अधीर इसलिए हमारी जैसे आप अर्न खाओगे जैसे अर्न खाओगे ग्यहों खाओगे इस पांज जाती है यह बस्तु यह और ने रोटी खाओ तो थोड़ी दरी बात में प्यास लगीगी आप अठना खाओगे अतना पाणी खेंचेगा अंधर में उसको अपर में चंद्रमाप प्रवावक उतना ज्यादा पढ़ेगा उतना भीमारी बनोगी आप किसी हस्पिटाल में जाओ देखना सबसे जाता और लिम्हारं को बात हैं? देखना लग्या खरकर एका दिससे लेगर eh पुर्णिमात होता है, जहां पर मरने वाले व वेक्ति किसी शुर्णान को पास में जाओ केना सबसे जादा एकादसे पुर्निवात पर अग्रम अग्र doors बांगों इसलीर की ने सीं और दीक थैनल इनल एकादसी की पीड़ाने पर बतांगे पांच Jordan ग्रमPoint जो भोटेंबंग बल्होट भुम हम सबता इकादसी की दार्ण में इक आदसीगा दिनी आम बोर्फ करिए इसलिए एकाद डसीगा दिनी जो उर्म विजण करेगा उसको इसलिए पद भोलाम पढ़एगा इसलिए गाम मेडिसीन, तेरा माये नत आदाए कि हिले मेडिसीन ग गरीजन जा इन करते है बिले लिए याई शिलिए एकादसी क आ दीनना फल खाओ, और एसे चीज घाओ, जो चीज चाहता पाणी और जो चीज चाहता पानी नहीं मागते हैं इसलिए एकादसी प्रत है, फुशीश करना हैं शмовता बार बुच्छे तो कुछ नहीं खानी कली है सब्छार्म करад किसे सब्सक्राइब शाएब से चार करण सब्सक्राइब जिए झाल। गोज़न नहीं में करने चाहिए। खाने के लिए तोपश आरे लग। जिए और कल एकादशी आएगी, पर शुनिदर कफा उना होगा। तीन पती पती निए उनको पता हिए नहीं था आजिए ऑज्या बढ़ा है। आप दिखना कमी जो मान हो जाए ना सलसार ने पतीबतिन की, दो-दो-तिन-तिन दिन खाना नहीं काते हैं, अगर कमी सलसार को लड़ाई हो जाए तो, इसलिए उनको पता ही नहीं था जी एकादिसी सबर-सबर लड़ाई हो गई, उनने मान करें उनने दोने भजन नहीं किया, ओर अगली जिवन में कभी राजा राणी बन करकeren के जन्व हुग जन्व हुए हम आपको अच्छी हम कठा सुनाएंगे और अभी भागवत में लेगने कुछ लोगों ब्रहमें क्या ब्रहमें एकादसी को बिधवा करते हैं सद्धवा नहीं भागवत पढ़कर के देखो अंबर इसी महाराज आपना पतिनी को साथ में इसी मधुरा में अंबर से टिला यही पर उनने इकादसी ब्रत की जहां पर उसे दुर्वासरे सी आये ते नंद जसोदा एक अगली घीवन में भगवान के पढ़नानी करें एक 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 अदसी आती है पांडवा नेजला जिसको द्रोगों दी कुंती पंचपन्च पांडवों को साथ में रखते थे में इसलिए कहीं इबात निकाहुआ नहीं इसलिए आठ साल से लेकर 80 साल तक इकादसी कर सकते हैं प्रशना आए इसका उद्यापना फिर नहीं है क्योंकि एकादसी को नहीं है कि सख्यात भक्ति स्वरुपृ इस राधाजी के शुरुपृ एकादसी है अपना महिया को थोड़ी आप देदे तो इसलिए भक्ति जगत में कोई उद्यापना की बात नहीं है वह में जितना दिन तक समर्ख उतना दिन तकत्र नहीं कर सकते हूँ इसले कल एकादसी और बिसस्च करके कल कि अभीक मेना में इसका पडी फुन घी कि अपे सब एकादसि प्रत करना कल कोई ही एकादसि इस अर्णा मत खाओ और यहाँ पर दप्रसादव नाइन तीक नाइन तीक अविश्द कोई उन्गा करो से कोई शिंगा करो से नुग इस कि अवरेख कर और देखो कि जो गरीराजी की महिमा बड़ी अच्छी अची पुरान में कि कथा थीं विज्डेश करके गरगर सहिताम में इसकी बड़ी सुदर सुदर चथा की आप लगों कौन गर्ष गए हो आप सबके सब करके अब लगने गिरी राज गये हैं वह भाई यह गिरी राज आए कहां से यह गिरी राज परपत किया है यह बड़ी अच्छे अची कता है यह मोहीत हुँ हुँ है अप जब्सक्ipe कर नाम है अच्छे कर यह बड़ी अबको है महतुकिтशपिया ने यहीं है कर दो आप तो पांच विल्ली पांच में अवu थे शनाया है अरे कृष्ण आप मोगन में अर्या-बदो इधर आगा, हाँ देखो, जो गिरिराज का एक नाम है, सर्भ अभिष्ट प्रदाता, इसका मतलब क्या है, कद ये गिरिराज से आप जो कुछ हो मागोगे, गिरिराज हमारे सारी इच्छाओं को को ही करने वाले, भगवान जब इसी जगह तर छोड़ करें गए, हमारे लिए तीसरी चीज के प्रजुभूई, भगवान की समय से यही तीन चीज, जगत में प्रभूप, बध्ध, जीव की कल्यान के लिए छोड़ करें गए, ये यमुना बढ़रानी कोन है, भगवान की प्रेम, जब द्रभी मुत हो करके पानी रूप में भेती है, ये सरी जमुना ब गोबर्धन गए होंके देखना, वो गिरात का पथर गोपर पथर रखा हुआ, जानता हो क्यों पथर गोपर पथर रखते हैं, ठागुर जी हमें इतने मंजली मताम दाना, ठागुर जी उस तो उतना मंजली मताम बेदेते ठागुरे, आप देखना वहां पैड में धागा पैड में पैड में पैड बांद हुआ, जिनकी बेटी की साधी नहीं हो रही है, जिनकी नवकरी नहीं लग रही है, जिनकी बिजनेर से खेल हो गया, आप कोई भी इशा लेकर के जाओ, बड़े गुरु जी कहते हैं, जब कोई बेक्ती ये गिरीराज की परिखिमा करते हैं ठाकुर जी इसको पिछे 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 भूते हैं, यह मेरे से क्या मागेगा, इतना कष्ट करते हैं कियो मेरी कुछ, इतने परिखमा क्यों कर रही है, इतने ठाकुर जी तयाल हुए, इसलिए और उनने यह सांसार की बस्तू, आसान इसे ठाकुर जी दे दे संसाब दुनिया दारीगी दुठान मता लेकिन यो सबसे एक बड़ीवस्त गुरुदयेकु के थे जो भगवत प्रेव भगवत भक्ती भगवत सिवा जो माघते हो ना तब गिरिराज इतुना सोचते है कि वहों सोचते हैं कि वह जब भगवान भक्ति देते हैं भगवान को उनका अधिल बना पड़ार। लेकिंधों भक्ति भी देते हैं लेकिन जो भृधय से उन्सेप्ति मंगवे ये घ्रिराज हमारा संकर्दाय में इसलिए चुण दुनिया जिनी को पुजा कि आताइए अपना हाथों से बहुत पुजा के सबसे पहले परिक्मा किसी ने लगाई यान तो एध भार है परिक्मा इतने लोग की हीं गर एफ डिने लगाई परिक्रमा अब प्रभुजी आपको बड़ी अच्छे अच्छी गठा सुनाएंगे, यह एक प्रभुजी और हमारे मुहां पर हर्स परुजी दोनों बड़े दोस्त हैं अंदर में, और यह दोना ही सब ते इंजिनियर हैं, यह दोना ही काम करते थे दिली में ही कि नौगर थी, लेकिन य कोई कि में, दो दिन ही यहां पर आते थे मंदिन में आकर कथा सुनते थे, अभी दोनों ही यही पर चले आये, आ करके नौगरी थोड़े बहुत थे यही से काम कर लेते हैं, फड़ी पैसत थे तो कव मिलता हैं, लेकिन होने पर भी यही पर बैठी करें यह दोनों, अपना नौगरी करते हैं, और यही पर कथा सुनते हैं, भृदावद के परिक्मा करते हैं, सत्त संग करते हैं, और भगवान को घजन करते हैं, अभी यह पर इसी कथा सुनाएं जबर्ण से. जबर्ण से. तो आप सब लोग तो वैष्णौल आपके सामने क्या मैं गिराजी की महिमा करूंगा, सब को पता हैं, लेकिन पिर भी जैसे गुरू वर्ग से सुना है, दोबारा उसी को चल भी चलवन करने जा रहा हूं। जैसे की गिराजी की लीला के कई कारण जैसे भावत में हम पढ़ते हैं, तो बताए गए गए हैं कि घराजी की इसका मूल कारण तो जो भावत में दिखता खाहिए, इसके लिए सारे पकवान ब्यार रहा है। भहवाने यह सावित करने के लिए कि देवी देवताम की पूजा नहीं कदनी मेरी ही पूजा करनी है घर न से जद्रिए प्रवानों तरफयन रिस अटर अध है कि रहे हैं कि जैसे विक्षकी जड़ में पानी देने से सब जगह पानी कहुंच जाता है और मुख्या पृर्वान मुव मे खाना देने से सब अंग पुष्ट हो जाते हैं। तो यह चीज में आधू बहुत लुक्ति करने से सब ःषंद हो जाते हैं। उनकी उपासना ते अच्छा है मेरीं ही उपासना करूँ। तो इस चीज़ को सब्सक्राइब करने के लिए तो इसलिए हमें इंदर की पूजा ना करके गिराजी की पूजा करने चाहिए तो यह चीज़ भगवान ने उसके बाद क्या हुआ ग्रजवासिन उन्हें खरवान की बाद मान भी और क्या किया उन्होंने घराजी का पूजिंगा पूजिंग तडियो है तो इस ते इंदर ने क्या किया अगर वर आथी अगर लो तुम मेरी पूजा दरते हो उसके बाद को देवी घे दो तुम मारे पीशे पढ़ जाये तो फिर भवाने उस चीज के लिए उनकी रख्षा भी करके लिखाई गिराल जी को धार्न कर लिए जाद दिन तक भवाने गिराल जी को अपने बाएं भूली चोटी सी मगली पर धार्न करके दिखाया और दिखाया कि मैं अगर कोई बात कहता हूं तो उसमें पूश्य जो है बहुत भड़ गया है इसलिए मुझे क्या करना चाहिए अब आवा का दो धन है क्या है यह बहुत बड़ी विप्रति का कार भी बन जाता है अच्छा अच्छी वस्तों भी है लेकि दन बहुत बड़ी वस्तों भी है क्योंकि धन क्यासा है जैसे रावायं में लाव गढ़ता है जो उतना ही बड़ता जाता है हमारा लोग उतना ही बढ़ता जाता है हमारा लोग इस चीज को शुवान न यहां गिराज जी के पूजन के मातें से समझाया कि देखो नंदवाबा का कोश्च जो बढ़ रहा था तो गवाने का थी कि पैसे ही है जो खर्च करवा रहा हूं क्योंकि इतने बड़े की राज जी हैं तो उनको कितना भूग लगा था कि राज जी को लगा तो इस पकतिम से भगवान शिक्षा देने कि जो धन है वो ज़्यादा संग्रह करके नहीं रखना चाहिए इसको साधूर गुरु वैशनों की सेवा में खर्च करते हैं न चाहिए यह आता रहेगा अगर इसको जादा तुम दवा के रखोगे तो यह परिशानी की विर्ट करेगा इसके लिए चोटी सी कथा और यादा कि एक पार कभीर जी क्या थे कपड़ा बुंते थे जुलाहिक सबाइन सब को भणतेदहिक गए क्यों सबस्क्राइब लुब Is Blog How the world ofаров जर्किक ⁠ वहहां पर कुछ त में यह अड़ो का दिगए चब निए जरू अजिए दश्छ में हम हम इसको बांट लेते हैं भुभेर हैं पर बीसे नहीं कि अपनी तो दो आज वह वह लेते हैं जो दोनों के विष्ण पर्शेक वह हम चहते हैं और जब यह लोग तो वे उन्होंने उन्हों को भी मार दिया वो भीश्माला खाना काज़ा कि मर गए तो भी देखा हूं ये डाइन खागी ना चारों को खागी अब देखना भी और पर एक उसके बाद इतने में क्या हुआ कि वहां पे पुछ सैनिकार वो वो लोग किसी सराय जाके रूखे नर्टी कर दिने का यह तो साइए में जाके वो लोग चारों मर रखे द जो सराय में जुटी तर्ए को उसको पता चलती है तो रहां पे तो वहां पहले शूरू ज़या सी था कि ये तो हदन हमारा है दोनों राजा आपज में लड़के मर गए तारे सैनी मर गए राजा भी मर गए तो धन ऐसे का ऐसे बढ़ा था लोग जीने का देखा मार टायन है न सब को खा गई यह तो इस तरह से जो धन है यह जो धन है इसका ज्यादा संचेनी करना चाहिए तो इस चीजे चुछ जो लीला होई इसके मातन से भवान देकर हमारे बूबेव को घुट एजिते हैं जी जो दिल्वां बड़े हो रहे थे पहले तो जो रादा जी थी उनके साथ मिरन उनका वाणी से हो जाता था बीच में सागयत में ही मिलीए डंगां से लेकिन अब जैसे इसे पड़े हो गए तो थोड़ा संकोज करते हैं तो अभी मिलन नहीं हो पाता था दर्शन नहीं हो पाते थे और क्रिशन चाहते थे कि रादाजी का मुझे पूरा सततक दर्शन हो तो इसमें बड़ी उनको पठनाई होती थी तो भवान ने ऐसी लीला रश्री क्या लीला रश्री तो सब के मुझे और सब प्रिशन भवान को लेकर उस समय भवान को दर्शन कर रहे हैं इस तरह जिकरी भी भवान की लिलाएं होते हैं तो इस गिलिलाजी के लिलाएं होती है प्रद्णारारी ठीचे मोलसीक्रिराज महराणी ठीचे जे जे सृीराए तेडियो जा उतना ताली दिनीट जब का पाथ सबचा जब ताली किरलाई अगी तुगराए जच्ट पिति जए यजा कर्मास ज्यानती विरांदस ज्याना अंजन शदाकया चक्ष्वरून में तम्ये नपस्वेश्वे गुरुवे नम्हां करना नो तो अभी हमने मोहिद प्रभूजी से शेगिराइड जी की महीमा के बारे में शबन किया तो गिर्याज जी जब भी भगवान दीला करते हैं तो भगवान के सभी परिकर भी जो है इस तरह थाम पर प्रगट होते हैं जैसे नंद बाबा ये शुदा मया शीराधा रानी और सभी सक्किया ललिता विशाके इत्यादियों सखा दाम सुनाम इत्यादियों तो इस प्रकार जो भगवान का धाम है वो भी भगवान की दीला से पहले ही जो है भगवान की सेवा करने के लिए इस धराधाम पर प्रगट हो जाता है तो उस धाम में जो ब्रजधाम है जब ब्रजधाम प्रगट होता है तो ब्रजधाम के साथ यमुना जी और श्री गिरिड जी है ये काफी समय पहले ही दंटी पर आ चुके थे क्योंकि इनकी कथा त्रेटा युग में भी बिलती है कि जब राम चंद्र जब राम चंद्र जो है वो लंका पर जाने के लिए सेतु बंधन कर रहे थे तो उस समय बड़े-बड़े पथों के अवशक्ता थी सेतु बनाने के लिए तो उस समय हनुमान जी जो है वो हिमालय से बहुत सारे पथ्रों को लेकर कर आया करते थे तो समय यह जो ऐसके जह सेतु का आ रहे थे तभी रास्ते में आकाश्वानी हुई और उन्हें पता चला कि सेतु का निर्मान कारे तो पूरा हो चुका है तो इसलिए जो हनुमान जी है उन्होंने गिराज जी को जहां पर वो जा रहे हैं तो उसी स्थांपर रख दिया तो फिर गिराज जी ने कहा कि आप ने बहुत सारी लीलाएं करेंगे और आपको उन्हें की सेवा का बहुत प्रकार का अफसर मिलेगा तो इसलिए जो गिराज जी है जो अभी हम देख रहे हैं गोवर्धन में जो गिराज जी विराजमान है तो गिराज जी यहां पर आकर के विराजमान हो गई इसलिए यहां पर कि यह जो किया है ये हरिदास अगैए अर्थात भुनांग के भक्तों भी सर्वस्रेष्ट हैं क्यूं सरफश्ष्ष्ट हैं? क्यूंकि ये भगवान की सप्रकास से सेवा करते हैं एक तो सबसे बड़ी बात भगवान राम और क्रिष्ण मुर्था बला राम और क्रिष्ण दोनों के चरण कमलों का सपर्ष जो है श्री गिर्णाजी को प्राप्त होता है जब भगवान गोचारण की लिला करते हैं या अध्वा सक्षियों के साथ जाए श्री राधा जी के साथ बहुत सारे जैसे दान घाती इत्यादी की लिला हैं और बहुत सारे जो लिलाएं हैं इनी ग्रिराज जी की कंदराओं में करते हैं तो गिरियराज जी क्या करते हैं गिरियराज जी बहुत सारे जर्णों के माध्यम से बड़ा ही स्वासित जल भगवान की सेवा के लिए रह्म करते हैं और हरी हरी घास कायों के चलने के लिए और भगवान की जो अत्यंत मधुर लीलाएं हैं उन लिगाओं को करने के लिए सुंदर सुंदर फंदरां का निर्मान करते हैं तो इस परकार जो जो है गृर्राज जो है वह भगवान के बहुत ही शेष्ठ सेवक जो भक्त बताएगए गुरु जी कहा करते हैं कि ग्रीराज जी है इनके दो सवरूप हैं, एक तो गिरीराजी स्वयम भगवान श्री कृष्णी ही है और एक गिरीराजी का जो सवरूप है, वो है भक्त का सवरूप तो हमारे लिए जो गिरीराजी का सवरूप है, वो एक भक्त का सवरूप अधिक महतफूर्न है चुकि जो भगवान की भक्ति है अथवा भगवान की सेवा है वो केवल गुरु और वैशनवों के भक्तों के अनगत्ते में ही प्राप्त हो सकती है तो इसलिए गुरुजी कहते थे कि तुम लोग कभी भी जब जाते हों गृराजी परिक्रमा करने के लिए तो कभी भी गरिजिक संसारिक कामना करना केवल मात्र भगवान की भक्ति कामना करना और यहां तक बुरु देव कह दिया करते थे कि तुम लोuite कभी भी कुछ मागना मत तुमारी दर्वसे मैं मागूंगा क्योंकि तुम्हें पता ही नहीं है कि क्या मागना चाहिए तो इसलिए गुर्देश स्वें प्रास्रा करते थे कि जितने भी उनके शिष्षे हैं जो गृराद जी की परिक्रमा करते थे उनके आंगरते में रहकर के उनको भुवान जो गृराद जी जो है वो शीरादा राली क और ठाकुर्षी की धक्ति प्रतान करें तो इसलिए हमें भी जब भी हम किरी राजी की परिक्रमा करें हमें केवल मात्र गुरु वैस्टों के आंगत्य में जो है भंगवान शीरादा कृष्ण की भक्ति ही मानने चाहिए बहुत कि मानने दिया हुआ पुलस्री किरी राज बाबार की अनल जोर सुझे अल्लष महा राज एक जैज इसरी जाता हैं अब लोग ने बड़ी प्यारी भी यारी मिट्विटी कृटी कठा सुनें प्ली किरी राज आये कहां कि गर्द शैंता में भरवर्न्रान आती हैं एक समय भधवान की जो निक्ट जो बुलोब बृंद्वाने एक दिनी राधा क्रिस्ट्न दोना गयिठे हुए त MARISHA कर रहे थे एक शूधर सहान हो जहां सारे सूधर स्दर जहरनाए ओ उसूधर सूधर पुड़ और सूधर कंदराउए ओ सूंधर सुंधर कुंजय मासं दर सुंधर घर नाएं हो सबसे सूंदर स्थान होनी चाहिए तो सरी राधाराई अपना हर्दय सेही गिरी राज गोवर्ध अब प्रकट करते हैं इसलिए व fat ass लोः ग्र्ट कहां जाई लोई हुआ दिथे कि राधाई कि हर्दे से प्रकट एक ते श्री स्याम सुंदर राधा रहनी से बोले, बोले हे राधे, ये मरते जगत में मैं जाना चाहता हूं, मेरे साथ मैं चलोगी, बोले मैं नहीं जाता हूं, बोले क्यों, बोले जहां पर जम्या नहीं, जहां पर गिर्राज गोबर्धन नहीं, जहां पर नंदगाँ बरसन नहीं में तो उहां जाना नहीं चाहता हूँ कृष्ण बोले देखो राधे कि जो बोलो को ब्रिंदावन देख रहे हूँ न मैं जब इसी मर्ते जगत में उतरूँगा मैं अकला थोड़ी जाओंगा संपुर नहीं गिरी राज वो बर्धन को में उतार दूँगा मेरे पिता माता सखाए भी जाएंगे तेरी पिता माता तेरी सक्धियां भी जाएंगे सब के सब चलेगे राधाराणी पोलिक द तमेंच कु कि इसका मतलब है तो हम यह जो बहुंआदावन में जो देख रहूना कि ये भगवान ये बोलो के व्रिंदावन सही उनने उतार करके लाई इसलिए बोले स्रिक्रिष्ण चैतन्न प्रहुजिवे दया करी सपाल सदस्रीव धाम सहब धरी भगवान जब आते हैं परिकर धाम समेद को लेकर किसी मर्ते जगत में भगवान आते ही इसलिए कर दीए ग्राज गोबर्ध देवाशन को जब आये कहां पर आये स्रीवेश्व द्रोन और रूरत इंक बेटा बने करें स्री ग्रीराज गोवर्ध हैं है यही जन्व के वाद्व प्रसंन हो इनकार कि स्वर्ग से कुस्पाउं वह भूचार की और ग्रीराज बला स्री गिरीराज महराज यकीर बला अभी ये गिरीराज यहां पर कैसा आगे आप लोग उने एक कथा सुनी जब पूल बंदर हाथा स्री हद्मान की सोच रहते बड़े से बड़े परबत मिले और चलते से जंदी पूल बंद जाए और मैया सिता की उधार हो जाए किस लिए यके गिरीराज गुबधन को जब हद्मान ले लेकर की जा रहते जहां पर स्री गुराज गुबधन जब वहें पर हद्मान ये पहूंचे इतने में उनको ख़बर मिला अभी सब्सेद्वां इंशन्त बंद्धना समाव्त हो गया यहां तक में जब गए आगें तेरे को साथ दिन तक कर निष्ट अंगल उठाएगी भग्वान गया चराएगी यहीं पर कृष्ण रास रचाएंगे कोई चिंता मित करो ये एक कथा आती है दूसरी कथा आती है एक देरी पुलस तरिसी जी द्रोन और भड़ा है इनकी घर में कभी अतिधिवन करें गए और इनकी पुत्र रूप में गिर्राज गोबर्दर पर्बद रूप में थे बढ़ा सुंदर पर्बद है हर तरगा फाल फुल से भराबड़ा हुआ अब इसी पुलस तरिसी रहते थे कासी में वो कासी एक तम जैसे मर भूमी जैसे था वहां पर कोई सुंदर जंगल पर पाणी नहीं उनने देखते था बड़े सुंदर जहर नाए बड़े सुंदर कुझ्य पुपा वले अगर कि इसको किसी तरह से वहां उठा करें के लिए जाओ ना रिसी लोगों घजन कर सकते हैं तो उन्हें दुना चल से प्रार्थना की आप अपना बेटे को दे दो अगर आपका घर में कोई आए आपका बेटे देदे वो अब देदे वे अब उसको पूछ लो जाएगा की नही उन्हें ने देखा अगर मना कर दो मेरे का भी सब्सक्राइब करेंगे जा सकता हूं लेकिने दो सर्त पर उसके पहले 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 हैं और यह फूरा उन्हें अपना हाथ उपर में सभी गिर्राज बूठा लिया है आते आते अभी जहां पर गिरी राज अभी यहीं पर आये, अभी गिरी राज गोबर्दन कोन हैं, यह भगवान की कृष्ण की नित्यस सेवग है, यह भगवान की सेवा करने के लिए आए, उन्हेंने देखा भई आरीसी पतानी कहा कासी मुझे ठासिय देने के लिए ले जा चेंकि काशी यह माया वाजियों का च्तानी है, भगवान को निरागर निरागर मांने वाले और यह भ्रज रस हुमी हैं, भगवान के लिलाव भुमी यह भ्रज भूमी हैं, मेरे को बता नहीं कहा कासी फासिदन ले जा रहा, उन्हें ब्हुरी बिछवान क wrestle खिए ठाकुर लगा वेने लगो首先 का रूप नहीं पाई नहीं और लगोसंख्याय कैसे नावर जन्य कहत ही नियुक्त सब्वाइब इसको बाद में जरू अंहीं हाथ भ्यार कर गिरी राज वत्छाने के लिए और मेर टैसे उतोस्त लागने किया प्रतिक्यां जीती, बीच में रतुंगा तो नहीं जाओं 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 अब भीत्र होकर तुम्हीं कुस्पर्सण नहीं कर सकता हो, सारे अब की प्रतिक्यां खतम, मैं तो यहां से जहने वाला नहीं, फिर उन्हें आभिशाव दे दिए जाओं तु ट परको यह आश्री बात हो जब तक में प्रभु आगर के लिला नहीं करके जाते ही तब तक में पुर्ण रूप में रहूं जब भरवान चले जाए फिर आपकी अभी साथ लागों फर इनने तथास्त बोलती है इसलिए जब भोर कली जुग आएगा ना ये गर्गा नहीं रहे ग्रिष्ण जृप्ता हा रहें लुदद से खरणतं को है करने रहें प्रभुस करने करो कर jiganWhy ये जितना जल्दिष जल्दीः हो भगवान की भत्ति कर तीक न पहंश्वे आपशी मैं ठाकुर्चि गो फासलता फासी चलौत जल्दी जल्दी करें कित्यार इसका पहला कारण है भक्ति बहुनिष्ट नहीं होनी चाहिए इसलिए उन्हें साधारना देवता नहीं उन्हें इंद्र का पूजा बल्द करवाया इंद्र को नहीं सारे देवता का राजा बल्ब या जोली भेलाना है ना सबको सामने जोली मत भेलाओ वही तुम्हारी जोली को भरने वाल हैं सबकों चीडिने वाले गिरी राज गोवर्द है प्रसी कि बहुत महाराज तेकी इसलिए वह एक अदुष्ट भक्ति की उन्हें सिख्या दिया है सर्वेध्रमान परिद्य दूसरा कारण है इंद्र का अभिमान हो गया था मैं स्वर्ग का राजा हूं कि ये मेरे प्रजाए नंदवावास्री कृष्ण सोचे जिनके खड़ाओं में स्रीप्रधार्न करता हूं जेनके झोड़न खाता हूं जो मेरे कान को मोल देती है जिनका मैं स्वयम सबग बना गुए म्यों पता एप्रजवास्यों को कितना ओहिमां है ये प्रजिवास एक सरक्ती। आधिर स्वेयर कि ध्रब्रवत真 cakesiemeशने कि टीने स्वर्ग पूई प्रगट कर सकत है कि वेलीक जब भूने कि नहीं कि अ करना ब्रिंदावनिक युक्ष और मरकन आजाने कोई आल न ओर फ्टह पट न सरी ड द राधत न इ就ा को सालाय न नए अब इंद्र का अभिवान को तोड़ना था तिसरा कारणा बताए ये ब्रजवासियों को साथ में साथ दिन तक प्रभूत्सव करना चाहते और निश्चंद रूप में कोपियों से राधाराने से मिलना चाहते लेकिन जो सर्वस्रष्ट कारणे हैं कृष्णा गृराज क्यों प्युक्ति ड autopsy कर्णा की इसका कारणा बताएब भघवान की सर्वस्रष्ट रिलागी रास लिला है अब भगवान क्रिष्णा कि रासलिलागर ङंभाई पृष्ड्व गुपियों से बगर और आस नहीं कर सकते हैं इसलिए उदार न दिया है प्रच का हीरो क्न है बड़े वर उन को सामने कुछ लोगों में एकट करेगा आउसको सामने सब परास्त करतेगा वह हीरोईस व हो इसको उपर में आक रिश्न होजाता है वर एक्सर पर को दोम सामने कि एक्रिस्ट आदी को बहुत या अभी कृष्णा सोच रहे कि आखल अशन करें इसने वह दोली ला करते हैं एक उनने कालीय को सरबर निर्थे किया है वह तुम लोग उने बड़े-बड़े कलागार देखें होंगी को रसी को पर नाचने वाले को गिलासिया को पर नाचने को दलवार को पर नाचने को इस स ische realise capital को इत्याटन य प्रभु को बढ़ना चाह रहा थहा एक साथ में अट कैसर तुसरे सी स्करपवने लिख सिनी चर्टी उन्हें नहींतार चरन को चला रही टी सार्य देवता अन्याटा कि इसिए बीबड़े लुट इज श Una बबगठी मुंड नप्र नाश सगिरी धारी भीन जेझ उन जेगे विन जेगे नाग बाद वाली आधाय डग गेट उन्द नपर नाचत किरिवारी सननन सनननका सिखदन गनतन करवड़ सबस्ति नाम नाम नन्द those दान नथ मुझृ नाम देशत्मान् बी आधाय ड़न नकर्णा कर नाचत किरिवारी प्रभु बलियारी ओ, पहले तो मेरा अभिवान था, मैं नटराज हूँ, संकर जी नटराज है, लेकिन प्रभु आज तब आप फेल हो गया, बड़े-बड़े कलाकार को देखा, लेकिन आज से आपका नाम स्री नटराज है, नटराज होता है, संकर, बार मतलब संकर जाए, संकर का अब हो रहे, बड़े सबसे बड़ी आजिन वाले कोण है, बले भगवान स्री क्रिष्न कर नहीं है, इसरे उन्हें इन ये एक लिला कि, बले दूसरे लिला किया कि, बले उन्हें ने स्री गरिराज ब्यवर्ट rugged उठाया आप बताओ थो खृष्ण खृहार के नाता हो गर्राज तो था फिर छ घृष्राइक हुटाये साथ साल कर और कितना चृष्प गर suffering क्रोश मिनटे वर्ैना को यदेक हान पृछ स यह कंना सुरू जाइए लेकिन कृष्णा है कितना अरे मेरे लिए कोई बड़ी बारी बात थोड़ी है मैं तो उल्टा हाथ से कर सकता है उल्टा हाथ नहीं सबसे छोटे उंगल बड़े छोटे उंगल नहीं नक को उपर में ग्रिराज उठा लेया इसलिए करते का चुमा खना का बल बढ़ो कच सबसे बात को झाता है क्लेकि जिए अगरिशी आखेंगी छुगरा महारां गीश्री किस लेगदीयर जो थी है दुदीक कि यह लेया व्रूटिका हुए ऊटीका हुआ था इसलिए कषण होगिख गरी आप हें इसलिए एक दिन महिया जसुदा लटू पचोड़ी माल को राद बर चखाच को बना रही थी कृष्णा पर जद्य भी साथ साल दो मेना के हो गए कृष्णा अभी तक वो देख रहे थे कर रहे थे लेकिन कृष्णा है से गिरीराज की महिमा को दिखाने के लिए कृष्णा न पूछ अभी कृष्णा पिता जी को बहुत में वैठी गए दाड़ी पकड़ लिए पिता जी यह पहिया आज इतने लटू कचोड़ी मालका की बना रहे हैं कल क्या मेरी जन्मत इती बले नहीं बैटा फैर कल हम लोगो स्री गिरीराज गुवर्द के पूजा करेंगे लिए विटाजी गिरीराज ने कोन हैं बले के श्री पूजा करें थे अंज़री इंद्र देवता की बले इंद्र देवता कोन है विश्वर्ग कर आजाए हम लोग गोला है इनिक अधिनी में ये मेग रहता हैं इनिक आदेस्पर बारिश होग की है गया घा सखाते हैं और दूथ मुझाigator कुछ कुछ करते हैं। बिरिमक के की ज़िए देवता करते हैं। इससे थाल फुल सब कुछ पिता जी इससे मिलता है। हमारा ब्रज का प्रकट देवता स्री गिरीराज गोवर्ध नहीं। इसलिए पिता जी कब से पुजा कर रहे हैं जम से हो साया। बहुत देखे हो कभी इंद्र को देखे बहुत नहीं। पिता जी अगर आप ये गिरीराज गोवर्ध नहीं के पुजा करोगे ये प्रकट रूप में दर्सन देंगे और ये सब की इच्छा पोई करेंगे जो मागों वह देंगे। बहुत लाला इन्ही आँखों से हम दिवता दर्सन करेंगे। बहुत भाई आप ये वह देवता दर्सन किया आए जो पिजा करेंगे। बहुत ब्रेजवाद लुए इंडरा भिटवादी आप शबके सब ब्रेजवासी जितना जितना बना रहे तना सब भीशा दबल दबल बनाए गिरीराज के लिए आप लोगपी आप लुठारा बनां आप लेगर जुना पर दौतरा तरह ये उक्सिcktना इज और राजस्तान के कि हैंये हैं और यापर वे दो तरह कि डाल बात चुर्णा बनाए एं लोना जिए इसको पतल में रखते हैं जो खीड जाए और रोना मतल में जिसे घीट अबकता है, डाल बाते चुर्मा बड़े सुंधर बनवाय, दो दरगा कड़ी बनवाय, एक राद कड़ी, एक स्वागनी कड़ी, स्वागनी कड़ी जिसमें पकुडा डाल करे बनाते हैं, राद कड़ी जिसमें बगर-बगणते जो परी बना देखे इसका ना पढ़़ेगा अर्ण कुट अर्ण कूट मतलब जया है कूट मतलब परपक अर्ण के परपक रोटी के परपक मालकवा के परपक कचोड़ी के परपक आइस सारे प्रज में कितने गाऊं वले 315 सणी भाव है पर लिवरोली सेही सेही उच्चा गाउं नंदगाउं बरसाना इसलिए प्रज में अभी भी 35 सरी गाउं से प्रज में इतना सौरे खाना बना करके लाए ना पूराघराज गुबर धनरत्म भर गया आने खाने में कृष्णा अपना हातों से पंचा मृतवक सुक्त मंत्र बढ़े करके उनने सरी गृराज की अपना हातों से उनने पूझा कर वाए पूझा करा खे उनने ठाक उरजी को सनान जब कराए न एक घटी गंगापानी था तो पाणी लेकरें का तुपाग ना तला बगा नहीं। गरिराज जी अभी सेट तबल गंगा पाणी बेँ होनी चाहिए। बढ़े करने यहां हमारा इंद्र तो अच्छे किसी पाणी बेँ ना लो तरे इसे ठाकोर गंदा पाणी बगर नाईगे नी। गंगा पास में थोड़ी है, हरिद्वार जाओ, सोरो जाओ फिर गंगा, हमारा तो वही इंद्र देवता आच्छो, तब ही तरे गिरिराज को हम गिरिराज मानेंगे, अगर इहां पर गंगा को प्रकट करते तो बले चिंदा के उदर तो आख बंद कर सब के सब, अभी में मान गंगा को प्रकट करना, भगवान अपना मन में गंगा को स्मर्ण करते ही, सचमूस से गंगा देवे सोयं प्रकट हो गई, बले स्री मान असी गंगा की, इसलिए आप देखना, गिरिराज समझा का भी उच्छा है, लेकिन मान असी गंगा में ना नीच्छा है, बले क्यों, सबके सब गंगा में ना रहें, अब भी ना रहें, इसलिए गंगा ये कथा आती है, दूसरी कथा आती है, ब्रजवासी का भी गंगा सनाने के लिए जा रहे थी, क्रिष्णों बोले देखो, कितने भोले वाले हैं, गंगा को मेरे दासी है, मेरे चर्णा से निकली, चर्णा मनसे गृंदा को प्रकट किया प्लैसरी मानसी आज़िक अब कि अभी जितना सब खाना लाए दिना सब भी तुलशी बता दिया, तुलशी बता देहिं सबुदू पर तुल से बतादे तो कौने शारा से बता अगया पुजारी मंद्र बड़ा है यह दमत्र है को सब्कूरदा धां जिसवी तो अधाश कर द दो आदि आज लगाराज महाराज यकी इसलिए उन्हें स्री प्रें ने शीड पर तुल से बतादे दिया देखर के गिरिराज तो आसन पात्य आचमन और उनको पुस्पांजल देखर के जब उनने स्री गिरिराज गोबर धन को उनने आभान किया इदम साइधिर्द नईपेत उपकरनम स्री गिरिराजाय हस्वाहा जब उनने दियाना सचमुष से स्री गिरिराज उन्हां पर किसी जीवन में कभी अर्ण बस्तर की कमी नहीं होगा घर में मालक्ष्मी भरपुर रहेगा अगर ये जन्म जन्मा तर में कांगाल वार कितने में घुराज अपना हाथ पसार पसार करें वह खा रहें आक्तव कि अजर अरूर ऑण लाओ लो वहां फैला घ्राव होगे गाह नाम कि क्योंको वहीं पर ही ग्रियाज क्यों कि कि अभी प्रजवासी प्रभु ये गरीब ब्रजवासी आप इसी में ही संतुष्ट हो जाओ तब गिर्राज त्रिप्ता असमी बोलकर के वह संतुष्ट हो गया हूं लेकिन भगवान को जो अर्पण कि आना भगवान के सब कुछ खा लिये कृष्ट का सखाता सेधाम मधुमंगाल प्रभु तुम्हारी ऐसे भूखे ठाकुर है सब के सब खा लिया एक अर्ण भी नहीं रेखा हम जो इंद्र की पुजा करते ते ना उसे सुखा प्रसाद होता एक महिना ते उस्टा प्रसंट रहते ते ते एसे भुखे ठाकुर सब खा लिये अगली साल जो थाकुरी कि मुझा आया अम नहीं कर दिद्र बगवान वले एसना नंतर कर खाट ठाकुरी जीको आँख बेते करो आख बेते किये तो गिरिराज श्या हात घुमा दिया हाथ घ प्रसाद नहीं कभी कभी कब नहीं पटता है प्रसाद असने जादा होता है कृष्णा ने कहा ब्रजवास्यों चलो चका चक प्रसाद दखाओ और चलो खाते बिते हुए फिर्टन गरते हुए श्री घ्रिराज की परिकुमा लगवाएंगी आफे जीवेस्वेस्वामी बड़ा संदर बरुना करते हैं हें सबसे पहले कोन चल रहे थे कौन चल रहे हैं सबसे पिछे विर्टन गरते चल रहे थे चलते चलते अब राधारनी वलांस्ट में, भी में राधाची की मन में इचा हो रहे हैं, तो पिरी paprika से समझे हैं ? कैसे दारसान दू राधार ने का समसे विश्टे कृष्ण बीच में इतने में कृष्णा अपना बहादुर दिखाया अपना गया चाना जो लगकोपी धान उपर में फैके पैकर कि उसको पकड़ने के लिए गई राधा ची पिछे पर कृष्णा जो पकड़ने के लिए कि दो आप और राधाराणी का दोख मिजट एक हो गया वास राधाराणी तो बड़ी खूस हो गई कन्या मेरी इच्छा को पुरी कर दिए फिर थोड़ी दूर गए फिर सोच रही है कि आप फिर कृष्ण मुझे आकर के थोड़ा सपर्स करें लेकिन राधाराणी से पिछे पूच को एड़ दिये और वो बच्छरा पुदक्त हुए तो पीछे पहुंच गया और कृष्ण बच्छरा का बहाना मना करके पिछे गए और राधाराणी को पीछे सपर्स कर दिया और राधाराणी का रिदयत प्रेम में भरभुर होग इसे ही कृष्ण प्रजवासियों जर्ण को साथ में पूरा करदं परिक्तर करते में घर्राज गोवर्दन के परिक्म लगाए अब हमारे प्रभुजी एक बड़े सुनर भजने काएंगे घर्राज गोवर्द लोगी और यहां पर गोवर्दन है नंक्या गोवर्दन का कोईशी बनाएं गैंग नहीं वाना है तुझे थीक है आप लोग सब खड़े हो जाओ प्रभुजी भजने गाएंगे अगे गिर्द्राज को बता है ना इनकी भजने में जो नाचेगा तरह सारे नाचेनात भजने हो जाएगे दुनिया में पर कही नाचेनाने पड़ेगा एकिन सबस्क्राइगे खड़े हो जाओ प्रभुजी भड़े सुंदर भाजने को इसे पर दोब्स धर भजने में दुणालों अदू बहुता मती चादने बकताद के समका के अधे किसा न बनीद कर दीने तो पर्गताद काू बहुताद मम्न लोगता सित माती पाद beslित न दिए अधे मशरमी मती सब्यूझा के सितार पर्त से तो बहुताद काू भंस हमान उतल झादादविपान नर्मने के लगा नो, आजे बोगा, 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 जाओ झाओ तार शफट सी तक नाहा बिल्य वी जाओ आड मैने लड़ा बिल्य वी झाओ यज पर बिल्य वी जाओ आड मैने लड़ा झाल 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 झाल